जय माँ। श्री माता जी जब पहली बार श्री अरबिंदो से मिलने पौंडीचेरी पहुँचे, तब की ये बात है। जहाँ श्री अरविंद रहते थे, उस घर के पास एक छोटी सी गली में वो पहुँचे। वहाँ पहले से कोई आदमी खड़ा था। श्री माताजी खोज रहे थे, कौन सा घर होगा जहाँ श्री अरविंद मिलेंगे। उन्होंने वो खड़ी व्यक्ति को पूछा, श्री अरविंद घोष कहाँ रहते हैं? उसने बहुत ही शांति से गेस्ट हाउस के द्वार की तरफ़ अपनी उंगली उठाई और संकेत दिया। श्री माता जी वो द्वार की तरफ़ प्रयाण करने लगे। श्री माता जी ने उस व्यक्ति का नाम और पता किसी को भेजकर अच्छी तरह से जान लिया और वह आदमी जहाँ तक जीता रहा, तब तक प्रतिमास श्री माता जी कामेश्वर के द्वारा एक नियत राशि उनको भेजती रही। इतना ही नहीं, लेकिन दर्शन दिवसों के समय जब दर्शन करने की लाइन खड़ी हो जाती तो पहली कतार में पहला आदमी वही रहता था, जिसने श्री माता जी को श्री अरबिंदो का घर बताया था। श्री माता जी कहते हैं, मैं वह आदमी का ध्यान इसलिए रख रही हूँ कि मैं उनकी कृतज्ञ हूँ। यही तो व्यक्ति है जिसने मेरे ईश्वर का ठिकाना मुझे बताया है। एक बार एक व्यक्ति ने श्री माता जी से पूछा, माँ, जब कोई आपको चीटिंग करने का प्रयास करता है, तब आप तो जानती है क्या हो रहा है, फिर भी वो आदमी को रोके बिना आप ऐसा क्यों होने देती है? श्री माता जी ने उत्तर दिया, मैं एक बहता हुआ झरना हूँ, उसमें से सभी व्यक्ति पानी पी सकते हैं, वो अच्छा हो या बुरा हो। कभी झील ये नहीं सोचता कि कौन पानी पिएगा और कौन नहीं पिएगा।
जो पानी पीता है उनको ये सोचना है कि झील स्वच्छ तो रहना चाहिए। ये उनका सोचना है, मेरा तो सिर्फ आशीर्वाद ही है।